हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं cardiac loading dose के बारे में, यानी कि cardiac arrest आने पर या फिर एंजाइना या MI होने पर वह कौन कौन सी इमरजेंसी में टैबलेट दी जाती है जिससे कि पेशेंट की जान को बचाया जा सकता है। तो दोस्तों आप वीडियो के एंड तक बने रहिए और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, जिससे कि आपको मेडिसिन की एक्यूरेट नॉलेज सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं लोडिंग डोज के बारे में। यह 4 टैबलेट दी जाती है जो कि सभी अलग अलग कैटेगरी की मेडिसिन होती है और यह तुरंत इमरजेंसी में दी जाती है जब cardiac arrest के चांस या फिर cardiac arrest हो जाता है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहली टैबलेट है इकोस्प्रिन 75 mg। दोस्तों यह 75 mg की 2 टैबलेट या फिर 300 mg की एक टैबलेट दी जानी होती है। दोस्तों इसमें एस्पिरिन साल्ट होता है और यह एंटीप्लेटलेट मेडिसिन होती है जो कि ब्लड को थिनर करती है, यानी कि खून को पतला करती है और हार्ट अटैक के चांस को कम कर देती है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टैबलेट के बारे में। नेक्स्ट टैबलेट है क्लोपिवास, जो कि बहुत ही फेमस है। दोस्तों इसमें clopidogrel 75 mg या फिर 300 mg की टैबलेट आती है। यह भी 75 mg की 2 टैबलेट और 300 mg की एक टैबलेट देनी होती है। दोस्तों यह भी ब्लड क्लॉट को रोकती है और ब्लड वेजल्स को रिलैक्स करती है, जिससे कि ब्लड इजीली क्रॉस हो पाए। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टैबलेट के बारे में। नेक्स्ट टैबलेट है atorva 80 mg। यह भी 40 mg में भी आती है, जो कि 2 टैबलेट देनी होती है या फिर 80 mg की एक टैबलेट देनी होती है। दोस्तों इसमें Atorvastatin 80 mg salt होता है, जो कि दोस्तों स्टेटिन कैटेगरी की मेडिसिन होती है और कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करती है, यानी कि कोलेस्ट्रॉल को घटाती है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टैबलेट के बारे में, जो कि लास्ट टैबलेट है। दोस्तों यह टैबलेट है सॉर्बिट्रेट, जो कि 5 mg और 10 mg की स्ट्रेंथ में आती है। 5 mg की टैबलेट 2 देनी होती है और 10 mg की टैबलेट 1 दी जाती है। दोस्तों यह भी हार्ट अटैक के चांस को रिड्यूस कर देती है और ब्लड वेजल्स को रिलैक्स करती है, जिससे कि क्लोटिंग आसानी से मूव हो पाए और ब्लड भी इजीली क्रॉस हो पाए, जिससे कि पेशेंट के हार्ट अटैक के चांस कम हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much watching for my video.